आप ये ना सोचें कि हम गांव में बैठे हैं और क्या ना कर सकें, हमारे पास लैपटॉप नहीं है, हमारे पास नेट नहीं है, हमारे पास ये नहीं है। आप ऐसा कुछ ना सोचें, आप लोग सब कुछ कर सकते हो। गांव हो चाहे शहर हो, कोई बड़ी बात नहीं है। मतलब करोड़ों की बातें करते थे हम लोग कभी किसी टाइम में, आज हम अर्न करते हैं। हम बिजनेस क्या, बिजनेस की तोहफ भी बना सकती हैं। हाय, मेरा नाम प्रिया है। मैं आज आपको बता रही हूँ कि मैं एक गांव में बैठकर आज छः करोड़ के बिजनेस पर कैसे पहुँची, और आप लोग भी कर सकते हैं। ये ना सोचे कि आप नहीं कर सकते। मैंने कोई फाइनेंस इतना नहीं लगाया कि मैं आज छः करोड़ लगा के तो छः करोड़ कमा रही हूँ, मैंने कुछ नहीं लगाया, और ये आप भी कर सकते हैं बिना कोई इनकम पैसे लगाए हुए। मैं छोटी सी ही उम्र में मेरे पापा की डेथ हो गई थी, जिसकी वजह से मैं बहुत परेशान थी कि अब क्या होगा, आगे मेरा फ्यूचर क्या होगा। जब भी मेरे मामा और नाना नानी हम लोगों को ले गए और उन्होंने स्टडी कराई दिल्ली में। वहाँ पर मैंने ट्वेल्थ करी, उसके बाद बीए करी, उसके बाद मैंने नेचुरोपैथी और आयुर्वेदिक का कोर्स किया। आयुर्वेदिक का कोर्स किया, नेचुरोपैथी का, और अच्छा चल भी रहा था क्योंकि दिल्ली एक मेट्रो सिटी है, वहाँ पर बहुत अच्छा चल रहा था मेरा आयुर्वेदिक नेचुरोपैथी। उसके बाद फिर मेरी मैरिज हो गई। मैरिज के बाद मैं दिल्ली आ, पानीपत आ गई। मेरी सास बोलने लगी हमें बच्चा चाहिए, हमने शादी इसलिए करी है कि हमारे घर में बच्चा खेले कूदे और सब कुछ हो, हम लोग जॉब नहीं करवा सकते। मैंने कहा पर मैंने स्टार्टिंग से मेरे फादर नहीं थे तो खुद स्ट्रगल किया है और मैं अब बैठ नहीं सकती। मैं बहुत परेशान रहने लगी। इतने में मेरे हस्बैंड बोले कि आप परेशान मत हो, हम Online business करते हैं। तो उसी बीच में दिवाली का फेस्टिवल आ गया, हम लोगों ने सेल किया ऑनलाइन पे। ऑनलाइन पे सेल किया तो मैंने देखा कि यहाँ तो बहुत अच्छी इनकम हो रही है, साथ में काफ़ी कुछ बेनिफिट भी मिल रहे हैं। मैंने ऑनलाइन लगाया और काफ़ी अच्छी इनकम हुई। आप बिलीव नहीं करोगे, मैं करते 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 मेरी टर्नओवर आज सिक्स करोड़ पहुँच चुकी है, जो कि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि एक लड़की जो गांव में आ गई है, जो गांव में आकर मतलब सिक्सटी लैक्स का रोज़ का बिजनेस करने लग गई है। बहुत सारी लड़कियां हैं जो कुछ करना चाहती हैं। आप लोगों को पता है कि गोल्ड मेडल आज तक जितने भी आ रहे हैं हरियाणा की साइड से ही आ रहे हैं, वहाँ की लड़कियां ही ला रही हैं और वो सब चीज़ में टैलेंटेड है, कुछ भी करवा लो उनसे सब कुछ कर सकती हैं। बट एक गांव होने की वजह से वो लोग कर नहीं पा रही। वो सोचते हैं कि हम कुछ कर नहीं पाएंगे, हम लोग ये नहीं कर पाएंगे, हम वो नहीं कर पाएंगे। तो मैं आज चाहती हूँ कि जिस स्टेज पे आज मैं पहुँच गई हूँ, गांव की सभी लड़कियाँ वहाँ स्टेज पर पहुँच जाए।
और मैं ये भी चाहती हूँ कि <coughs> गांव में सब कुछ वो हो जो आज शहरों में हो रहा है। हम लड़कियों को ये नहीं सोचना चाहिए कि हम गांव में बैठे हैं तो हमारी लाइफ इतनी सी है कि हम खाना बनाएं, किचन संभालें, बच्चे संभालें और सब बस इतना ही नहीं। हम लोगों को आगे भी बढ़ना है, हम सब कुछ बहुत कुछ कर सकती हैं घर बैठे। एक लड़की थी, उसका कॉल आया मुझे, कहती कि मुझे पढ़ना लिखा नहीं आता, आप मुझे बताओ कि मैं क्या करूं। मैंने कहा ठीक है मैं आपको बताती हूँ। मैंने कहा आप क्या कर सकते हो? कहती है मेरी तो पूरी ज़िंदगी ना उपले बनाने में लग गई। मैंने कहा it's okay, आप उपलों के लिए ही बनाओ और उन्हें ऑनलाइन सेल करो, क्योंकि जो मेट्रो सिटी है वहाँ उपले नहीं बनते। आप बनाओ और अपना प्रोडक्ट amazon पे लगवाओ, किसी के भी थ्रू लगवाओ, आपको बहुत अच्छी इनकम मिलेगी। और आज आप देख सकते हो amazon पे बेस्ट सेलर में उपले सेल हो रहे हैं। तो उस लड़की ने देखो हिम्मत करी, उसने ये नहीं सोचा कि मेरे को पढ़ाई नहीं आती या कुछ नहीं आता तो मैं कुछ नहीं कर सकती। वो भी बहुत कुछ कर सकती है। हम लोग कुछ भी कर सकते हैं, हम घर से, गांव से में भी बैठ के, शहर में भी बैठ के सब कुछ कर सकते हैं। बस थोड़ी सी पावर होनी चाहिए कि हमें करना है, बेस बनाना है कि हमें, हम इस चीज़ में टैलेंटेड है। कुछ लड़की सोचती है कि मेरे पास स्टडी नहीं है पर मैं कुछ करना चाहती हूँ, तो ये नहीं कि स्टडी से ही सब कुछ हो जाता है। सब कुछ स्टडी के साथ साथ मेहनत की भी बहुत ज़रूरी है। हम प्रोडक्ट अगर बनेंगे नहीं तो हम ऑनलाइन सेल कैसे करेंगे? तो ये नहीं सोचना चाहिए कि स्टडी नहीं है या मैं गांव में बैठी हूँ या मैं शहर में बैठी हूँ, हर जगह हर कोई कुछ कर सकता है। मैं आज बहुत अच्छे मकाम पर पहुँच चुकी हूँ, मतलब करोड़ों की बातें करते थे हम लोग कभी किसी टाइम में, आज हम अर्न करते हैं। लड़कियों को आजकल बहुत अच्छा दर्जा दिया जा रहा है, सब कुछ कह रहे कि पढ़ाओ लिखाओ सब कुछ, और हो भी रहा है। बट हम लड़कियों के अंदर अगर डर ना हो ना कि हम ये नहीं कर सकते, हम वो नहीं कर सकते, तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। इसलिए मैं चाहती हूँ कि सभी लड़कियाँ बहुत कुछ करें और अपनी लाइफ एक जिएं। हम लोगों को ये नहीं देखना कि हमने एक बीवी है, हम एक पत्नी हैं, हम एक बेटी हैं, हम बहुत कुछ हैं। हम एक लड़की ऐसी भी हैं कि कुछ भी कर सकती हैं। हम बिजनेस क्या, बिजनेस की तोप भी बना सकती हैं और अपना नाम का धूम मचा सकती हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप ये ना सोचें कि हम गांव में बैठे हैं और क्या ना कर सकें, हमारे पास लैपटॉप नहीं है, हमारे पास नेट नहीं है, हमारे पास ये नहीं है। आप ऐसा कुछ ना सोचें। मैं सभी लड़कियों को बता रही हूँ क्योंकि जितना भी टैलेंट है ये नहीं गांव में नहीं है, गांव में बहुत ज़्यादा टैलेंटेड लड़कियां बैठी हैं और मैं आप सबको बोल रही हूँ। अब कई अचार अच्छा डाल लेती हैं तो उसमें पढ़ाई की तो ज़रूरत नहीं है, बस किसी की हेल्प ले लो थोड़ी सी, तो आप वो अचार अपना अच्छा सेल कर सकते हो। कई लड़कियों को स्टिचिंग अच्छी आती है, वो फैब्रिक ला सकती हैं, अपना घर में सिल सकती हैं, कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप ये नहीं कि कोई अगर जेंट्स है, कोई लेडीज़ है, वो ये सोचे कि पता नहीं हमें कितनी दूर जाना पड़ेगा, थोड़ा पैसा खर्च करना, कुछ नहीं करना पड़ेगा, ना आपको कोई लैपटॉप लेना ना कुछ, बस आप अपने प्रोडक्ट, आप इतना कुछ बना सकते हो। अब तो सब कुछ ऑनलाइन सेल हो रहा है, घी हो गया, दही हो गया, फ्रूट हो गया, सब कुछ ऑनलाइन लगवाइए तो उससे आपको सेल आ सकती है। सेकंड थिंग, आप कभी भी ये ना सोचें कि आप मेहनत करेंगे और उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। अगर मेहनत की है तो बेनिफिट भी आपके सामने है, मेहनत नहीं की तो बेनिफिट नहीं है। मान लो अगर आप ये सोच रहे हो कि बस हमने तो ये करना है, बस ऐसे ही करके दे दिया, आगे प्रोडक्ट पसंद आए या ना आए, हमें पैसे आ जाने चाहिए, तो वो नहीं होगा। आप मेहनत करो तो आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। अब लड़कियां सारी ये बोलती हैं कि हम लोग तो घर से बाहर नहीं निकल सकती, तो आप घर से बाहर ना निकलो, घर में ही बनाओ और अपनी मदर इन लॉ का, फादर इन लॉ का भी हेल्प लो, उन सब से भी अपने साथ पैकिंग कराओ, सब कुछ कराओ। आपके पास लोग आएंगे, आपके प्रोडक्ट लेके जाएंगे और वो सेल करेंगे, वो आपको पैसे भी देंगे, आप अर्न भी कर सकते हैं और सब कुछ कर सकते हैं। तो मैं सभी को ये चाहूँगी, बोलना चाहती हूँ कि आप लोग सब कुछ कर सकते हो, गांव हो चाहे शहर हो, कोई बड़ी बात नहीं है, इसलिए आप करिए और आगे बढ़िए।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।